Kolbe's Reaction. तो kolbe's Reaction के लिए आपको ट्रिक याद रखना है, कोल्बेस को साइकिल चाहिए। कोल्बेस को क्या चाहिए? साइकिल चाहिए। तो यहाँ पर ये जो नेम है कोल्बेस, तो यहाँ पर देखिए यहाँ पर है बी, तो बी फॉर आपको याद रखना है बेंजीन रिंग, ठीक है, बी फॉर बेंजीन रिंग। और बी के आगे क्या है? O L, that is alcohol, ठीक है। अल्कोहल का फॉर्मूला क्या होता है, हम किस तरीके से रिप्रेजेंट करते हैं अल्कोहल को? ओ एच से, मतलब बेंजीन रिंग से हमें ओ एच ग्रुप को अटैच करना है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आ गया फिनोल का स्ट्रक्चर। kolbe's Reaction में सबसे पहले आपको फिनोल को स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना है। अगर kolbe's Reaction आया और आपको याद नहीं है कि सबसे पहले हम रिएक्टेंट में क्या लेंगे, तो आपको ये ट्रिक याद रखना है, सिंपल सी बात है। कोल्बेस को साइकिल चाहिए, बी फॉर बेंजीन रिंग को ड्रॉ करना है और बेंजीन रिंग से हमें अल्कोहल ग्रुप को अटैच कर देना है। तो यहाँ पर हमें फिनोल, फिनोल का स्ट्रक्चर बन गया। Then next, अभी फिनोल को हम किसके साथ रिएक्ट करवाएंगे, तो बी के आगे क्या है, बी ई एस बेस, मतलब यहाँ पर फिनोल को हम ट्रीट करेंगे बेस के साथ, that is N A O H. तो जब इन दोनों का रिएक्शन होगा तो यहाँ पर मिलेगा सोडियम फिनोक्साइड, मतलब ये जो H है, H की जगह पर आपको क्या लिख देना है, ये जो Na है, Na आ जाएगा H, H की जगह पर, तो यहाँ पर फॉर्म हो जाएगा सोडियम फिनो, फिनोक्साइड। अब इस सोडियम फिनोक्साइड को हम ट्रीट करेंगे CO2 और H plus के साथ। तो ये कैसे याद रखोगे आप, तो यहाँ पर देखिए कोल्बेस को, ठीक है, तो को सी ओ, तो यहाँ पर आ जाएगा सी ओ, ओ को आपको दो बार लेना है, तो ये हो जाएगा सी ओ टू और आगे एच है तो यहाँ पर आ जाएगा एच प्लस। तो जब सोडियम फिनोक्साइड को आप ट्रीट करोगे सी ओ टू और एच प्लस के साथ, तो यहाँ पर फॉर्म होगा सैलिसिलिक एसिड। तो सैलिसिलिक एसिड के स्ट्रक्चर को कैसे लिखोगे, तो यहाँ पर आपको फिनोल के स्ट्रक्चर को एज it is draw करना है। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पर कौन सा ग्रुप आ जाएगा, कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप आ जाएगा, that is C O O H group. अगर आपको ये याद नहीं है कौन सा ग्रुप आएगा, तो यहाँ पर देखिए सी टू टाइम्स ओ है तो सी ओ ओ एच, ठीक है, सी ओ ओ एच ग्रुप को आपको यहाँ पर ऑर्थो पोजीशन पर लगा देना है। तो kolbe's Reaction में हम फिनोल को कन्वर्ट करते हैं सैलिसिलिक एसिड में। ऑलराइट, कोल्बेस को साइकिल चाहिए, तो कोल्बेस से यहाँ पर आ गया फिनोल एंड सोडियम हाइड्रोक्साइड, और ये दोनों रिएक्ट हुए तो यहाँ पर फॉर्म हुआ है सोडियम फिनोक्साइड। Then को से आ जाएगा C O two H plus, और ये साइकिल से आप याद रख सकते हो ना, साइकिल मतलब सैलिसिलिक एसिड, ठीक है, ट्रिक के हिसाब से आप याद रख सकते हो, साइकिल सैलिसिलिक एसिड, मतलब यहाँ पर हम फिनोल को कन्वर्ट करते हैं सैलिसिलिक एसिड में।